आप सभी वीवर्स का स्वागत है एक बार फिर से हमारे चैनल पर इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे यूपी ट्रिपल सी के आने वाले सभी एक्जाम्स को ध्यान में रखते हुए जो हमारी सीरीज चल लई है उसके मौक टेस्ट को जो की मैट्स के उपर होगा दूसरे सब्जेक्ट के जो भी मौक टेस्ट चैनल पर अप्लोड होते रहते हैं I hope सभी लोग उसको भी देख रहे होंगे तो हम लोग इसमें स्टार्ट कर लेते हैं और देखते हैं कौन-कौन से कॉशन हमने आपके लिए आज लिए हैं तो ये लीजिए पहला कॉशन ये है स्कूल और ये है होम जाते समय जो स्पीड है वो है चार किलोमीटर पर आर लेकिन जब घर से स्कूल आता है कोई भी व्यक्ती तो अपनी स्पीड कम कर देता है 2.5 की स्पीड से वो आता है If it takes 13 hours in all मतलब स्कूल से घर जाने और वापस आने में जो टाइम लगता है कुल मिला के वो है 13 घंटे का Then find the distance between the school and home ये बताना है इसमें तो सबसे पहले ये जो दोनों स्पीड है इसको एक स्केल पे ले आते हैं Convert कर लेते हैं single equivalent speed में जो की average speed के बराबर हो जाएगी Distance क्या होता है speed into time लेकिन हमारे case में distance होगा Average speed into time तो distance बताना है निकाल लेते हैं सिदे सिदे Average speed होती है जब distance ना दिया हो तो average speed कैसे निकालते हैं 2AB upon A plus B से into में T रख दीजे values और answer आपको मिल जाएगा A और B किसी को भी मान सकते हैं तो 4 into 2.5 Divide by 4 plus 2.5 यानि 6.5 और time है 13 गंटे का Point से point cancel हो गया 13 पंजे 65, 55, 25 4 पंजे 20, 42, 40 तो distance आ गया 40 km जो की चारों option में नहीं है तो इसमें एक E option हो गया 40 उसको आप tick कर सकते हैं वैसे ये थोड़ी typing में mistake है 40 लेना चाहिए था ये कीजिए Twice a two digit number is equal to one third of the same number after interchanging the digit एक two digit number है मान लीजे 72 है नहीं आपको समझाने के लिए बता रहे हैं और दूसरा number है वो भी two digit का ही है digit वही उपयोग हुए हैं लेकिन आपने उनकी position change कर दी तो इस तरीके के दो number हैं आपके पास अब relation क्या है वो देख लेते हैं किसी भी two digit number को लिखने का जो तरीका है वो 10x प्लस y होता है अब इसका double करना है यानि इसको two से multiply कर दिया is equal to one third तो one third किसका लें हम one third लेंगे 10y प्लस x का क्यूंकि हमने xy की position change कर दी तो यहाँ पे आपको बताना है वो number क्या होगा क्या आप बता सकते हैं आप नहीं बता सकते क्यूंकि यहाँ पे equation 1 ही है जबकि unknown 2 है तो solve नहीं हो सकता इसलिए cannot be determined option D अगर आप चारों option से भी करना चाते हैं तो भी आपका नहीं निकलेगा यह तो पूरी तरीके से confirm है और वो ऐसा इसलिए क्यूंकि 89 का double क्या होता है यह होता है 158 अगर आप 97 का one third लेंगे जो कि इसका उल्टा है तो क्या आपको 158 मिलेगा कभी नहीं मिलेगा और ऐसी कुछ condition बाकी की दो option में भी बनेगी अब यह कीजिए शंकर purchased an article and sold it at a loss of 10% तो मान लीजिए 100% में वो खरीद के लाया मानना क्या है cost price अमेशा 100% ही तो होता है शुरू में और उसको 10% loss में बेच दिया यानि की 90% में बेच दिया had he bought for rupees 20% less 20% कम में खरीदा होता imaginary situation है तो 20% कम में खरीदा होता यानि की 80% में वो खरीदा होता and sold it for rupees 140 more यानि की जो 90% में बेच रहा था ना पहले अब उससे 140 रुपे में जादा बेचेगा he would have gained a profit of 30% तो 30% का profit उसको हो जाता अगर वो ऐसा कर लेता तो अब हम समझते हैं कि 130% sorry 30% profit का मतलब क्या होता है 130% तो किसी चीज को 30% से बढ़ाने के लिए उसको किस से multiply करते हैं 130 बटे 100 से यानि 13 बटे 10 से तो हम cost price को 30% बढ़ाना चाहते हैं इसका मतलब हमें उसको 13 बटे 10 से गुणा करना होगा तो ये रहा selling price और ये भी selling price है तो दोनों को equal कर दीजिए और percentage की value निकाल लीजिए तो ये equation solve हो जाएगी कैसे होगा वो देखिए 108 जा 80 13 ठेक 104 104% is equal to 90% plus 140 90% इधर आएगा तो 14% बराबर 140 14 10 जा तो 1% की value क्या आगई 10 आगई इन्होंने हम से पूंचा है what is the cost price तो 100% की value हमें निकालनी है यानि यहां से 100 गुना तो 10 का 100 गुना कर लीजिए 1000 आजाएगा यही हमारा cost price होगा तो option A ये कीजिए अब सभी inner city 68% of the population are literate तो कुछ भी value मान लीजिए अब चारों option में एक बार देखी कि क्या आप से ये तो नहीं पूंचा गया कि बताएगे कितने male है कितने female है ऐसा कुछ नहीं पूंचा गया हमें simple सा ratio चाहिए तो इसका मतलब absolute value का कोई काम है भी नहीं तो मान लिया कुल मिला के 100 लोग रहते हैं अब 68% लोग पढ़े लिखे हैं ये literate हो गया जहां तक illiterate का सवाल है तो वो बाकी के 32 होंगे अब ये जो 68 हैं यहां पे बोला गया है कि दर रेशियो आफ मेल से फीमेल सी इस 11 इस टू 6 ये जो 68 हैं इन में से कुछ मेल है तो कुछ फीमेल है इनका सिंपल सा रेशियो 11 इस टू 6 है अगर हम इनको आइड करेंगे तो 17 आ जाएगा तो इसका मतलब ये हुआ कि जो 17 है वो सही में हमारे पास 68 है तो 17, 468 तो हर एक चीज चार गुना है यानि कि मेल यहाँ पे 11, 44, 44 और 4, 6, 24 ये फीमेल हो गई 44, 24, 68 और टोटल 68 कंडिशन सेटिसफाइड अब ये जो बाकी के 32 हैं इन में देख लेते हैं दा रेशियो अफ इलिट्रेट मेल वर्सिस फीमेल इस दिस तो 3 बटे 1 के रेशियो में मेल और फीमेल बटे हुए हैं अगर टोटल 32 है तो तो 4 का मतलब 32, 1 का मतलब 8 तो यहाँ पे मेल हो जाएंगे 3, 8, 24 और फीमेल हो जाएंगी 8 24, 8, 32 और टोटल 32 कंडिशन सब को सेटिसफाइड हो गई अब इसके बाद जो पूँचा है आप बता सकते हैं आपको numerator में भी फीमेल लेनी है लेकिन लिटरेट वाली denominator में भी फीमेल लेनी है लेकिन लिटरेट वाली लिटरेट फीमेल कितनी है 24 है यह लिटरेट है लिटरेट फीमेल कितनी है तो 8 है एट वन जा एट थी जा तो तीन स्टू एक का एक रेशियो आ गया थी स्टू वन आप्शन सी अब ये कीजिए अमैन इन्वेस्टेट फिफ्टीन परसेंट ऑफिस सेलरी इन लाईसी वो जितने भी रुपए पाता था उसमें से 15% एलाईसी में दे दिये तो मान लीजिए वो एक सुरुपए पाता था अब उसमें से उसने 15% निकाल लिए एलाईसी को देने के लिए तो बचे कितने 85% तो इसको मल्टिप्लाई कर दीजिए 85 बटे 100 से अब उसके हाथ में ये पूरी के पूरी सेलरी है अब ये वाली सेलरी इनके हाथ में ना आके इनकी माता जी के हाथ में आ गई अब इन्होंने क्या किया कि 10% और कम कर दिया कहां इन्वेस्ट कर दिया हाउसोल्ड एक्सपेंसे में तो इसका मतलब 90% अभी भी इनकी मदर के पास है तो 10% से कम करने का मतलब है 9 बटे 10 से गुणा कर देना तो इसमें 9 10 कर दिया अब ये salary है इनकी मदर के पास अब इसका इन्होंने कुछ नहीं किया and was left with rupees this तो ये पूरी की value जो है वो 30,600 के बराबर है तो इसको cancel out करके x निकालना है बस तो देखी जल्दी से कैसे निकालेंगे 5,17 जा 5,20 जा 17 इन्टू 9 क्या होता है 153 और ये जो 306 है 153 का double ही तो है तो ये पूरा कट गया दो बार में 306 और 2,0 यहाँ पे आ गये 20 दहम 200 नीचे भी है और 200 यहाँ भी है ये वाला 200 जब यहाँ पे जाएगा तो multiply हो जाएगा तो 200 का square यानी की 40,000 तो option D यहाँ से correct हो गया ये कीजिए अब सभी There are 40 children in a class in which boys are 4 more than the girls एक class है उसमें कुछ लड़के हैं कुछ लड़कियां हैं अब जितने लड़के हैं student आ जाएंगे जो की 40 है तो 2x plus 4 is equal to 40 तो 2x बराबर 36 तो x बराबर 18 तो जो लड़कियां हैं वो 18 आ गई और लड़के इन से 4 जादा होंगे तो 22 हो गए तो यहाँ से हमें ये information मिली कि किसी class में 40 student है लड़के 22 हैं तो लड़कियां 18 इतनी बात समझ में आ रही सभी को अब ये जो total हैं जो की 40 हैं इनका average weight आपको बता रखा है 42.5 तो जो girls है 18 उनका weight यहाँ पे 48 है यहाँ पे बताना है क्या होगा इनका average weight तो weighted average का concept लगा देते हैं फिर तो weighted average में दो चीज़ें होती है और उसको total से compare करते हैं तो boys और girls को हम उठा लेते हैं और निकाल लेते हैं फिर हमें average weight 42.5 पता है तो इसको यहाँ पे रखिए अब यहाँ पे आप क्या करिए एक्स मान लीजिए और यह जो बाइस अठा रहा है ना इसको लेने की जरूरत नहीं है इसका ratio ले सकते हैं तो यह 11 और यह 9 थोड़ी calculation तो आसान होई जाएगी अब क्या लिखें इसमें boys आपके पास 11 हैं और average का मतलब क्या होता है कि हर एक लड़का कितने किलो का है तो वो एक्स किलो का है तो total weight 11 इंटू X girls के case में total weight 48 इंटू 9 और divide किससे करते हैं ratio के सम से तो 11 प्लस 9 20 तो solve कर लेते हैं फिर point हटाएंगे 10 को नीचे लाएंगे 10 तूज़ा 20 दो उधर जाएगा तो यह हो जाएगा 850 11 X प्लस 48 गुणे 9 क्या होगा अगर यह 50 होता तो 450 होता अब इसमें से 29 जाएटीन कम कर दीजिए तो 432 432 को उधर लाइए तो 11 X बराबर 850 माइनस 432 तो यहां से 8 बचा यहां से 1 बचा यहां से 4 बचा 418 तो चलिए 11 से काटते हैं 11 3 जा 33 8 बचा और इस 8 को हमने नीचे उतारा 11 8 80 हमें X बताना था क्योंकि भाई एवरिज था हमने बता दिया 38 यानि क्यों Option B अब यह कीजिए P is 1.5 times as efficient as Q तो यह P है और यह Q है P जो है डेड़ गुना जादा efficient है तो इसका मतलब यह हुआ कि अगर Q एक दिन में एक यूनिट काम निप्टाता है तो P डेड़ यूनिट निप्टाएगा 2 से multiply कर ले तो इसका मतलब यह हुआ कि अगर Q एक दिन में 2 यूनिट काम करता है तो यह करेगा 3 तो P वर्सेस Q की efficiency हमें पता चल गई 3 is to 2 अब यहाँ पर आगे देखिए R takes half times as compared to P तो यह P है और यह R है R जो है वो आधा time लेता है इसका मतलब यह हुआ कि वो double efficient है जो बंदा time आधा लेता है उसकी efficiency double मानी जाती है तो अगर P एक दिन में एक unit काम करेगा तो इसका मतलब बार करेगा 2 unit तो P वर्सेस Q हमें पता चल गया पहले से 3 is to 2 अब हमें P वर्सेस R का भी ratio पता है 1 is to 2 अब इन ratio को merge करके P is to Q is to R हमें निकालना पड़ेगा क्योंकि तभी हम 3 की efficiency को compare कर पाएंगे यहाँ पे P की place पे 3 है यहाँ पे P की place पे एक है तो यहाँ भी 3 बनाना पड़ेगा तो 3 is to 2 is to 2, 3 is to 6 यह हमें ratio पता चल गया P, Q और R की efficiencies का आगे लिखा हुआ है if P and Q takes 12 by 5 days to complete half of the work आधे काम को करने के लिए 12 बटे 5 दिनों का समय लगता है तो पूरे काम को करने के लिए 2 गुना लगेगा 24 बटे 5 का किसको P और Q को तो P और Q जो है 24 बटे 5 दिन में पूरा काम कर लेते हैं और हर एक दिन में दोनों मिलके 5 unit निप्टाते हैं 3 प्लस 2 पांच तो ऐसे ऐसे इतने दिन लगते हैं और हर एक दिन इतना काम होता है तो इसका मतलब टोटल काम हम निकाल सकते हैं टोटल काम उतना ही है जितना P और Q 24 बटे 5 दिन में कर सकते हैं और हर एक दिन वो 5 काम करते हैं तो टोटल वर्क हो गया चौबिस यूनिट का ये बहुत important information है अमारे लिए अब ये जो चौबिस यूनिट है ये करने किसको है P और R को क्योंकि उन्हें का time बताना है P और R एक दिन में कितना करते हैं 3 और 6 नौ तो 9 से divide कर दीजे ये आपका time आ गया 3 8 जा 3 3 जा तो 8 बटे 3 दिनिया से correct हो गया Option number D ये कीजी अब सभी If 7 marks are awarded for each correct answer and 4 marks were deducted for each wrong answer in an examination एक परिक्षा का नियम ये है आप अच्छी तरीके से जानते होंगे क्योंकि आप paper देते रहते हैं 7 number मिलते हैं correct answer के लिए तो ये plus 7 4 marks चले जाते हैं गलत उत्तर के लिए तो ये minus 4 Allegation लगाने के लिए same type की एक चीज और चाहिए A person appeared in the same मतलब उस exam में वो appear हुआ and scored 263 marks वो इतने number लेकर के आया If we attempted 58 questions in all उसने सारे के सारे 58 question कर लिए तो 263 number लेकर के आया 58 question उसने किये तो हर एक question के लिए वो on and average कितने number लेकर आया 263 by 58 तो ये हो गया इसके difference को यहां और इसके difference को यहां लिखना है तो यहां पर जो हम difference लिखेंगे वो होगा 7 minus 263 by 58 ये उपर जाएगा 58 साथ से multiply होगा 58 गुड़े साथ अगर ये साथ होता तो 420 अंसर आता 2 सकते 14 कम करिए तो 406 हो जाएगा divide by 58 तो 406 में से 263 निकालिए तो 3 और 14 143 by 58 हुआ अब यहां पर जो difference लिखा जाएगा वो होगा 263 by 58 minus 4 अब ये उपर जाएगा 58 चार से multiply होगा तो 263 minus ये हो जाएगा 232 divide by 58 तो 263 minus 232 अब जिसने ये किया उसका गलत हो जाएगा क्योंकि ये प्लस है और ये माइनस है तो जब difference लेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो ये होगा 263 by 58 प्लस 4 263 plus 232 by 58 यानि 495 by 58 तो 495 by 58 होगा 58 से 58 कैंसल 11 से ये कट सकता है तो 11 गुणे 13 11,44 और ये 5 बार में 11,55 तो 45 बटे 13 का रेशियो आ गया और ये रेशियो क्या information देता है कि अगर कुल मिलाके 58 question किये गए तो 45 सही थे 13 गलत और सच में इन्होंने 58 question किये तो ये जो रेशियो है absolute value भी यही है कभी-कभी ऐसा हो जाता है तो correct question कितने किये 45 किये तो कौन सा option सही है तो A वाला